नमस्कार दोस्तों, आज सृष्टि the future से आपने क्लासें देखी अब तक परसेंटेज की। परसेंटेज के जो महत्वपूर्ण आए हुए क्वेश्चन थे पिछली क्लास में हमने वो कराए थे। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ब्याज लेकर चलते हैं, साधारण ब्याज। ब्याज जो है वो दो प्रकार की होती है। देखिए, इंटरेस्ट यानी ब्याज, ब्याज दो प्रकार की होती है, एक simple intrest और एक कंपाउंड इंटरेस्ट। एक simple intrest और एक कंपाउंड इंटरेस्ट। simple intrest मतलब साधारण ब्याज। साधारण क्यों कहते हैं इसे? साधारण का मतलब है कि प्रत्येक वर्ष मूलधन पर ब्याज लगेगा। किस पर लगेगा? मूलधन पर। मूलधन पर प्रत्येक वर्ष मूलधन पर ही ब्याज लगेगा। लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट जो चक्रवृद्धि ब्याज है, इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें क्या होता है कि मूलधन पहले साल में तो मूलधन पे ब्याज मिलेगा, दूसरे साल में मूलधन के साथ जो पहले साल में ब्याज मिला, पहले साल का जो ब्याज मिला उस पर टोटल पे ब्याज मिलेगा। उसके बाद में दो साल में जो टोटल मूलधन प्लस दो साल का जो ब्याज होगा उस पूरे पर तीसरे साल के लिए ब्याज लगेगा। ये होता है हमारा चक्रवृद्धि ब्याज। लेकिन साधारण ब्याज पर हर साल मूलधन पर ही ब्याज मिलता है। अब मूलधन क्या होता है? मूलधन मान लीजिए किसी आप सेठ के पास गए, लाला के पास गए, और उस लाला के पास जाके आपने कहा कि मुझे दस हजार रुपए की जरूरत है, और वो आपने उसने आपको दे दिया। तो जो आप रुपए की आपको आवश्यकता थी जिसके लिए आप लाला के पास गए, वो जो धन आपको देगा वो धन होगा मूलधन। ठीक, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं प्रिंसिपल, मूलधन प्रिंसिपल। ठीक, अब वो कहेगा आपसे कि इस पर हम कोई एक निश्चित रुपए लेंगे, निश्चित रुपए, जैसे वो कहेगा कि सौ रुपए पे तीन रुपए लेंगे या सौ रुपए पे पांच रुपए लेंगे, जैसा आपका एडजस्टमेंट हो जाए। तो सौ रुपए पर जो वो एक्स्ट्रा रुपए लेगा वही आपका दर होगा। वो क्या होगा? दर। दर को हम कहते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी ब्याज की दर। ब्याज की दर क्या कि सौ रुपए पर जो वो लाला हमसे एक्स्ट्रा रुपए लेगा वही। अब जैसे कहीं कहीं ये कहता है कि मैं तो हजार हजार रुपए पे दस रुपए लूंगा, हजार रुपए पे दस रुपए लूंगा, है ना। तो आप लगा देंगे कि हजार रुपए पे दस रुपए, तो सौ रुपए पे कितना? एक रुपया। तो हमारा दर होगा वन प्रतिशत। ये जो दर है वो किसमें चलता है? प्रतिशत में। और प्रतिशत की वैल्यू आपको पता है क्या होता है? प्रतिशत मतलब सौ। तो दर हमारा हो जाएगा सौ रुपए पर एक साल में लगने वाला ब्याज। ठीक, अब उसके बाद में समय।
समय क्या होता है? समय तो सभी जानते हैं, समय वर्ष, जितने समय के लिए कोई ब्याज लेता है, जैसे एक साल के लिए, दो साल के लिए, चार साल के लिए, वो सब क्या होगा? समय होगा। ठीक है, जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो वार्षिक है, यानी एक वर्ष में लगने वाला सौ रुपए पर लगने वाला धन, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, सिर्फ ये चीज ध्यान रखिए। दर होगा सौ रुपए पर एक वर्ष में लगने वाला धन, क्या हो जाएगा? ब्याज की दर। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए ये दर हो गया, समय हो गया, मूलधन हो गया। अब हम आते हैं ब्याज पर। ब्याज ब्याज जैसे आपने सुना होगा मतलब सूद, इसको हम सूद कहते हैं। जैसे कोई बहुत से लोग कहते हैं ना कि जैसे आपने पैसा ले लिया, अब वो आपसे कहेगा मैं सूद समेत पटा लूंगा या मैं सूद समेत ले लूंगा, तो ये सूद होता है, इसी को हम ब्याज कहते हैं। जैसे बहुत से लोग गांव में देखा होगा सूदखोरी करते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते रहते होंगे कि उसने सूदखोरी में ये पकड़ा गया, वो पकड़ा गया। ये जो सूदखोरी होती है यही ब्याज का मामला होता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट लेते हैं, है ना। आप बैंक में जाओगे तो बैंक भी तो आपको ब्याज देता है या आपसे ब्याज लेता है। अब मान लीजिए आप गए, आपने बैंक में क्या किया, पैसे जमा कर दिए अपने, और कुछ समय बाद अगर आप अपनी पासबुक चढ़वाने जाओगे तो उस पर क्या इंटरेस्ट लिखा आएगा कि आपको इतने रुपए इंटरेस्ट मिला। ठीक है, ये वही ब्याज है। या फिर आपने लोन ली तो लोन पे क्या होगा कि आपको इतने परसेंट की ब्याज मिल लगेगी। एच डी एफ सी वालों के सभी के पास कॉल आते रहते हैं कि ब्याज ले लीजिए सर, बहुत बहुत अच्छे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे रहे हैं, है ना, कि ten point two five percent पे दे रहे हैं। इसका मतलब है कि आपको दस पॉइंट दो पाँच प्रतिशत का ब्याज मिल लगेगा सौ रुपये पे पर ईयर। ठीक, ये होता है इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ब्याज तो समझ में आया, ब्याज क्या चीज है, ठीक है। और देखो ब्याज का एक फॉर्मूला होता है, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन को कहते हैं प्रिंसिपल, दर को कहते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट और समय को कहते हैं टाइम टी अपॉन हंड्रेड। और ये जो ब्याज है इसको क्या कहते हैं, इंटरेस्ट। तो ये हमारा एक फॉर्मूला हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट ब्याज का P R T upon hundred. इसके बाद में एक चीज और आता है मिश्रधन। मिश्रधन को हम अमाउंट कहते हैं, मिश्रधन को कहते हैं अमाउंट। अब देखिए मिश्रधन क्या होता है। मिश्रधन होता है कि आपको, आपने अगर किसी से रुपया उधार लिया और वो रुपया आपको कितना लौटाना है टोटल, ब्याज प्लस मूलधन। जैसे मान लीजिए आपने किसी से दो हजार रुपये ले लिए, उसने दो परसेंट की ब्याज लगाई और कुछ समय बाद आपका चार सौ रुपये ब्याज मिल गया, ब्याज बन गया, तो आप उसको कितना रुपए लौटाओगे? दो हजार तो मूलधन था और चार सौ रुपये ब्याज, यानी चौबीस सौ रुपये लौटाओगे। तो ये जो चौबीस सौ रुपये होगा ये क्या होगा, मिश्रधन।
ठीक, मिश्रधन यानी ये आप कह सकते हो कि मिश्रधन यानी अमाउंट बराबर मूलधन प्लस ब्याज, यानी P plus I, amount P plus I. आप इसको और याद करना चाहो तो P plus आई की वैल्यू ये है P R T upon hundred. ठीक, अब देखिए आपको ये दो फॉर्मूले हैं, इन पे आपको काम करना, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इन फॉर्मूलों का आपको यूज ही ना पड़े। ठीक, ये फॉर्मूले हैं interest P R T upon hundred यानी मूलधन गुणा दर गुणा समय बट्टे सौ, अमाउंट मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस ब्याज, जो भी मूलधन होगा उसमें अगर हम ब्याज ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा मिश्रधन। ए बराबर P plus आई, ए बराबर P plus P R T upon hundred. चलिए देखिए क्वेश्चन है, पाँच सौ रुपये की धनराशि दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए उधार दी गई, तो उसका साधारण ब्याज क्या होगा। देखिए इसको अगर हम देखें तो अभी हमने फॉर्मूला बताया इंटरेस्ट बराबर P R T upon hundred. P की वैल्यू यहाँ पर कितनी है पाँच सौ रुपये, आर की वैल्यू कितनी है दस प्रतिशत और टी की वैल्यू कितनी है तीन वर्ष। यहाँ आप फॉर्मूला लगाइए पाँच सौ गुणा दस गुणा तीन बट्टे सौ। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा पाँच गुणा दस गुणा तीन बराबर एक सौ पचास रुपये। ये आपका साधारण ब्याज हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसे देखो, ये कह रहा है हमारा जो दर है, दर क्या है, सौ रुपए पर एक वर्ष में लगने वाला ब्याज, यही तो है दर, अभी बताया था सौ रुपए पर एक वर्ष में लगने वाला ब्याज। यहां पर देखो दस प्रतिशत, दस प्रतिशत का मतलब क्या है कि सौ पर दस, यही तो है। प्रतिशत वाला चैप्टर अभी कराया है, उसमें बताया था कि जो प्रतिशत है इसका मतलब होता है सौ पर, सौ के लिए लगाते हैं। तो इस दस प्रतिशत का मतलब हुआ सौ पर कितना, दस। यहां देखो सौ रुपए पर एक वर्ष में कितने रुपए ब्याज मिल रहा है, दस रुपए। हमें चाहिए क्या वर्ष के लिए, तीन। तो अगर हम तीन वर्ष के लिए देखें तो कितने रुपए मिल गया, तीस रुपए। लेकिन ये सौ रुपए इन पर नहीं चाहिए, कितने पर चाहिए, पांच सौ पर। तो क्या गुना हो गया, पांच गुना। तो ये वाला जो धन है ये भी क्या गुना हो जाएगा, पांच गुना, यानी तीन पांच पंद्रह, डेढ़ सौ रुपए। ठीक, ऐसे देखो ये सवाल जो है बिना सॉल्यूशन के आप कर सकते हो। ऐसे समझा करो कि सौ रुपए पर दस रुपए लग रहा है, सौ रुपए पर दस रुपए, तो पांच सौ रुपए पर कितना लगेगा, पचास रुपए, दस गुणा पांच पचास रुपए। एक साल में पांच सौ रुपए पे पचास रुपए लगता है, तो तीन साल में पचास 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 डेढ़ सौ रुपए हो गया। और अभी बताया था कि साधारण ब्याज हमेशा किस पर लगता है? मूलधन पर। प्रत्येक साल के लिए किस पे लगेगा? मूलधन पर। और जब मूलधन पे लगेगा साधारण ब्याज तो प्रत्येक वर्ष कैसा होगा? बराबर होगा। तो साधारण ब्याज होता है वो पहले साल के लिए बराबर होगा, दूसरे साल के लिए बराबर होगा, तीसरे साल के लिए बराबर होगा, यानी प्रत्येक साल के लिए साधारण ब्याज होगा वो कैसा होगा? बराबर। यहाँ पर जब पहले साल में पचास रुपए मिल रहा है तो दूसरे में भी पचास मिलेगा, तीसरे में भी पचास मिलेगा, तो तीनों साल के लिए पचास प्लस पचास प्लस पचास यानी डेढ़ सौ। देखिए क्वेश्चन है, पच्चीस सौ रुपए की धनराशि आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए उधार दी गई, उसका साधारण ब्याज ज्ञात करो। क्या पूछा है इसने? साधारण ब्याज ज्ञात करो। देखिए ये कह रहा है कितना है, P बराबर, P बराबर हमारा है वही लगा देते हैं, P बराबर, P का मतलब पच्चीस सौ मूलधन, दर कितनी है आठ परसेंट, आठ, समय कितना है दो वर्ष बट्टे सौ। इसको सॉल्व करोगे देखो पच्चीस गुणा आठ गुणा दो, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ दूनी चार सौ, साधारण ब्याज आया वो कितना आया चार सौ रुपये। आप देखो ये सौ रुपये पर एक वर्ष में कितना रुपये लग रहा है आठ, दो वर्ष में कितना लगेगा सोलह, दो वर्ष के लिए दो का गुणा कर दिया यानी सौ रुपये पर दो वर्ष में कितना लगेगा सोलह रुपये। ये सौ ना होके कितना है ढाई हजार, यानी क्या गुना पच्चीस गुना, तो ये भी क्या गुना हो जाएगा पच्चीस गुना, पच्चीस सिक्के डेढ़ सौ और पच्चीस एकन पच्चीस और पंद्रह चार सौ, पच्चीस और पंद्रह चालीस, यानी जो हमारा ब्याज होगा वो कितने रुपए लगेगा चालीस रुपए। तो हमारा जो ब्याज होगा वो कितना हो जाएगा चालीस। सीधे सीधे समझो कि एक साल में आठ रुपया तो दो साल में सोलह, सौ रुपए पे हमें कितने पे चाहिए ढाई हजार रुपए, ढाई हजार पे चाहिए तो इसको पच्चीस गुना कर दें तो सोलह गुना पच्चीस, तो पच्चीस ढाई दो सौ पचास और पच्चीस के डेढ़ सौ, दो सौ पचास और डेढ़ सौ चार सौ रुपए। क्वेश्चन है आपका, पांच रुपए की धनराशि चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए उधार दी गई, उसको कितना रुपया वापस करना होगा? कितना रुपया वापस करना होगा, इसका मतलब उसने क्या पूछ लिया मिश्रधन, यानी मूलधन तो देना ही देना है, है ना, वापस और क्या देना होगा उसे मूलधन के साथ, मूलधन के साथ कुछ ब्याज भी देना होगा, ठीक है। तो हमसे क्या पूछा है, उसको कितना रुपया वापस करना होगा, यानी मूलधन के साथ में जो ब्याज लगा उसको ऐड करके हमको बताना है। तो इसके लिए अभी तो फॉर्मूला बताया था आपको कि अमाउंट बराबर P plus P R T upon hundred.
लगाओगे तो पाँच हज़ार प्लस पी की वैल्यू पाँच हज़ार, आर की वैल्यू चार, टी की वैल्यू दो अपॉन हंड्रेड, इसको सॉल्व करें तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल और पाँच हज़ार प्लस पचास चौक दो सौ, दो सौ दूनी चार सौ, यानी कितने रुपए देना होगा उसे, चौवन सौ रुपये। ये हमारा आंसर हो गया। अगर हम इसी को ऐसे समझें कि देखो सौ रुपये पे कितने रुपए का ब्याज देना पड़ता है, चार रुपए का, कै साल में, एक साल में। तो यहाँ पे कितने का गुणा कर दें, दो का, तो दो साल में कितना देना पड़ेगा, आठ रुपए। ठीक, अब यहाँ पर आठ ना होके कितना है, सौ रुपया नहीं देना है हमें ब्याज पे, कितना रुपये लिया गया है, पाँच हजार। तो अगर सौ को पाँच हजार बनाएं तो कितने का गुणा कर दिया, पचास का। यहाँ भी कितने का हो जाएगा, पचास का। तो पचास का गुणा हो जाएगा तो कितना बना, चार सौ। तो पाँच हजार तो ये वापस करना है और चार सौ ये, तो टोटल कितना वापस करना पड़ेगा, पाँच हजार प्लस चार सौ, चौवन सौ रुपये। ये क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा। अब आप आप ऐसे भी सोच सकते हो कि जैसे मान लीजिए कि सर सौ रुपये पर अगर हमने सौ रुपया लिया होता तो चार रुपये पहली साल का और चार रुपये दूसरी साल का, टोटल ब्याज लग गया आठ रुपये, यानी एक सौ आठ रुपये वापस कर रहे होते आप। ठीक है, दो साल का है तो मूल ब्याज हर साल कैसा रहेगा, बराबर रहेगा सेम मूलधन पर। तो सौ रुपए पर एक सौ आठ रुपए वापस करने पड़ते। लेकिन ये कह रहा है सर हमने पांच हजार रुपए लिए हैं, पांच हजार रुपए लिए, इसका मतलब पचास गुना रुपए ले लिए हैं, तो हमें पचास गुना ही क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा। तो जब हम इसमें गुणा करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा, आठ पाँच चालीस हो जाएगा और पाँच एकन पाँच, यानी ये चौवन सौ रुपये है, ये हमको वापस करना। देखिए क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की किस दर से बारह सौ रुपये का दस वर्ष में साधारण ब्याज दो सौ चालीस रुपये हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन को उसने चेंज किया है। यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, P, ये T, ये क्या है, I, पूछा क्या है, R, R पूछा है हमें, I भी दिया है, P भी दिया है, T भी दिया है, R पूछा है। तो अगर फॉर्मूला लगाएं I बराबर P R T upon hundred, तो देखो I की वैल्यू दो सौ चालीस, P की वैल्यू बारह सौ, R की वैल्यू निकालनी है, T की वैल्यू दस साल अपॉन हंड्रेड, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। यहाँ से देखें तो R बराबर दो सौ चालीस अपॉन, ये दोनों इधर आ जाएंगे नीचे, दो सौ चालीस अपॉन बारह गुणा दस, जीरो से जीरो कैंसिल और बारह दूनी चौबीस, यानी जो आर है वो क्या परसेंट आ जाएगी, दो परसेंट। लेकिन अगर आप ऐसे समझो, थोड़ा सा ऐसे सोचो कि देखो दस साल में क्या रुपए ब्याज मिल रहा है? दो सौ चालीस। दस साल में क्या रुपए ब्याज मिल रहा है? दो सौ चालीस। कितने रुपए पर? बारह सौ रुपए पर, बारह सौ रुपए पर मिल रहा है। लेकिन हमें जो दर होता है, दर मैं बार बार बता रहा हूं, ये चीज ध्यान रखो कि दर क्या होता है, सौ रुपए पर एक साल का ब्याज, सौ रुपए पर एक साल का ब्याज, यही तो होता है दर। देखो दस साल में कितना लग रहा है? दो सौ चालीस, और ब्याज हर साल कैसा मिलता है? बराबर। साधारण ब्याज हर साल कैसा मिलता है? बराबर। अगर मैं ये देखूं कि एक साल में कितना मिलेगा तो ये जीरो से जीरो काट दोगे आप, आराम से कह दोगे कि सर चौबीस रुपए मिलेगा, चौबीस रुपए मिलेगा। क्या रुपए पर? बारह सौ रुपए पर। ये तो दिया है बारह सौ रुपए, बारह सौ रुपए पर एक साल में क्या रुपए मिल रहा है? चौबीस। इसको ऐसे देखो कि बारह गुणा सौ एक साल में चौबीस रुपए मिलता है। तो अगर मैं इस बारह से ये दो बार काट दूं तो क्या आ गया? सौ रुपए पर एक साल में कितना ब्याज मिलेगा? दो। और यही तो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, सौ रुपए पर एक साल का ब्याज। तो दर क्या हो जाएगी? दो परसेंट। अब देखो ये आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली सोचो ऐसे ही कि दस साल में मिला दो सौ चालीस, तो एक साल में दो सौ चालीस बट्टे दस चौबीस रुपए हो गया। बारह सौ रुपए पे चौबीस रुपए मिल रहा है, तो अगर हम सौ पे निकालें तो बारह का भाग इधर दे दो, बारह का उधर दे दो, तो बारह सौ बट्टे बारह सौ रुपए हो जाएगा, उधर चौबीस सौ बट्टे बारह दो रुपए हो जाएगा, यानी सौ रुपए पर दो रुपए मिलेगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो गया? दो परसेंट। देखिए क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की किस दर से तीन हजार रुपए का चार वर्ष में साधारण ब्याज तीन सौ साठ रुपए होगा। देखो सेम क्वेश्चन है, एक तो आप यही से लगा दो कि आई बराबर P R T upon hundred. देखिए बहुत सी बुक्स में क्या करते हैं कि जैसे यहाँ पे आर है, तो अगर आपको आर निकालना है तो आई गुणा hundred upon P into T, ये कर देते हैं कि पी टी को इधर ले आए, हंड्रेड का गुणा कर दिया। अब एक बात बताओ, जब इससे हमारा काम चल रहा है तो हम इस पे क्यों अपना दिमाग खपाएं? याद करने के लिए बहुत बहुत सी चीजें हैं आपके लिए, और जब हम बिना याद के ही बता रहे हैं तो इसको भी याद नहीं करना है, ठीक है। देखो अब टी की अगर आपको जरूरत पड़ी तो एक नया फॉर्मूला बना देंगे कि आई गुणा hundred upon P into R, ये हंड्रेड इधर गया, पी आर इधर, टी बचा, है ना। सबकी कोई आवश्यकता नहीं है, आप सीधा सीधा इसमें लगाओ। अगर ये फॉर्मूला आपको याद है तो आई बराबर सीधा लगा दो कि आई बराबर तीन सौ साठ, पी की वैल्यू तीन हजार, आर हमें पूछा है, टी की वैल्यू चार वर्ष अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल, और आर बराबर निकालें तो ये तीन सौ साठ है, सॉरी तीन सौ साठ अपॉन तीस गुणा चार ये हो जाएगा, ये तीस और चार नीचे पहुंच जाएगा, आर बचेगा इधर, ये जीरो से जीरो से तीन से ये बारह बार और चार से ये तीन बार, तो कितना आ जाएगा तीन परसेंट। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा तीन परसेंट। अब देखो आप सिंपली सोचो, सिंपली सोचो कि ये जो तीन सौ साठ रुपए का ब्याज है ये क्या साल में मिल रहा है, चार साल में। दूसरा तरीका बता रहा हूं, करने की जरूरत नहीं है, बस दिमाग चलाना है। ये जो दिमाग है ये बहुत ही खाली है, बहुत कम यूज कर पाते हैं इसका, इसका यूज करो, क्या जरूरत है कॉपी की। ऐसे समझो कि तीन सौ साठ रुपए मिल रहा है चार साल में, तो एक साल में कितना मिलेगा नब्बे, चार नेम छत्तीस जीरो, एक साल में कितना मिलेगा नब्बे। कितने रुपए पे, तीन हजार पे कितना नब्बे, जीरो से जीरो काट दो, तीन से ये सौ बार कट जाएगा और तीन से ये तीन बार, यानी सौ रुपए पर कितना लगेगा तीन रुपए, यही मिलेगा। और यही तो हमारा क्या होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी ब्याज की दर। तो तीन सौ साठ रुपए मिल रहा है चार साल में, एक साल में कितना हो गया नब्बे, एक साल में नब्बे हो गया तीन हजार रुपए। तो तीन हजार को हम तीस गुणा सौ लिखते हैं, अगर तीस को उधर नब्बे में भाग दे दें तो क्या बार जाएगा तीस तिया नब्बे, ये जो तीन आया यही हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है वह धनराशि ज्ञात करो जिस पर सात प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज दो सौ अस्सी रुपए है, जो चार वर्ष के लिए उधार दी गई है। अब देखो ये क्या है, आई, ये आर और ये टी, I R T, रह क्या गया पी। वह धनराशि, वह धनराशि का मतलब पी, पी तो रह गया। देखो लगाओ, आई बराबर P R T upon hundred, I की वैल्यू कितनी है दो सौ अस्सी रुपए बराबर पी तो हमें निकालना ही है, आर की वैल्यू सात गुणा टी की वैल्यू चार बटे सौ। इसको अगर सॉल्व करें तो देखो दो सौ अस्सी गुणा ये इधर जाएगा सौ अपॉन ये दोनों नीचे आएंगे सात गुणा चार, इधर क्या बचेगा पी, सात चौक सात चौक अट्ठाईस, या फिर ऐसे देख लो कि देखो सात से इसको क्या बार काटें चार बार, और चार से ये, तो कितना बचेगा यहां से कितना बचा दस गुणा सौ बराबर पी, यानी पी बराबर एक हजार रुपए। ठीक, देखो ये दस बचा, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस से अट्ठाईस दो सौ अस्सी दस बार कट जाएगा। ठीक है, ये वाला जीरो बचा, इसको दस लिखेंगे तो ये दस गुणा एक हजार यही तो बचा, तो दस गुणा एक हजार कितना हो जाएगा, दस गुणा सॉरी दस गुणा सौ कितना हो जाएगा एक हजार रुपए। अब देखिए अगर हम इसको दूसरे तरीके से समझना चाहें, ऐसे समझो, देखो हमें दो सौ अस्सी रुपए ब्याज मिला है, टोटल। लेकिन ये कह रहा है कि सात प्रतिशत दर है, इसका मतलब सौ रुपए पर कितने रुपए मिल रहे हैं? सात, एक साल में। तो चार साल में कितने मिलेंगे? अट्ठाईस। चार साल में कितने मिलेंगे? अट्ठाईस। एक साल में सात प्रतिशत का मतलब सौ रुपए पर सात रुपए मिलते हैं एक साल में। दर का मतलब यही तो बताया था, सौ रुपए पर मिलने वाला धन। तो सौ रुपए पर कितना मिल रहा है? सात, एक साल में। तो चार साल में कितना मिलेगा? अट्ठाईस। लेकिन ये कह रहा है अट्ठाईस नहीं मिला, कितना मिला है? दो सौ अस्सी। क्या गुना? दस गुना। तो ये जो मूलधन है सौ रुपए, ये भी क्या गुना हो जाएगा? दस गुना। आंसर आ जाएगा एक हजार रुपए। ऐसे समझ लो, सीधे सीधे सौ रुपए पे मिलते हैं सात रुपए एक साल में, तो चार साल में अट्ठाईस। चार साल में कितने हो गए? अट्ठाईस, सौ रुपए पे। और हमें मिला है दो सौ अस्सी, तो अट्ठाईस ढाई दो सौ अस्सी, दस गुना हो गया। इधर सौ को अगर दस गुना करोगे तो कितना हो जाएगा? एक हजार। चलिए क्वेश्चन है, कौन सा धन पांच प्रतिशत वार्षिक दर से आठ वर्ष में ब्याज तीन सौ बीस रुपए देगा? अभी जो कराया है वैसा ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा चेंज किया है। देखो ये क्या हो जाएगा? आर, ये क्या हो जाएगा? टी, ये क्या हो जाएगा? आई। बचा क्या? पी, जो पूछा है लगा दो। आई बराबर P R T upon hundred. I की वैल्यू तीन सौ बीस, पी निकालना है, आर पाँच प्रतिशत है, टी आठ वर्ष है, अपॉन हंड्रेड। सॉल्व करें, तीन सौ बीस गुणा सौ अपॉन पाँच गुणा आठ बराबर पी। ये नीचे आ जाएगा, ये ऊपर जाएगा। आठ से काटो, आठ चौक बत्तीस, चालीस बार, पाँच से फिर इसको आए आठ बार, तो आठ गुणा सौ बराबर पी, यानी पी हमारा कितना हो जाएगा? आठ सौ रुपये। यानी जो मूलधन होगा वो कितना होगा? आठ सौ रुपये। देखो ऐसे समझो, ये कह रहा है कि आठ वर्ष में सौ रुपए पर कितने रुपए मिलते हैं? पांच। पांच प्रतिशत वार्षिक है ना, यानी सौ रुपए पर कितने रुपए मिलते हैं? पांच। तो आठ वर्ष में कितने मिलेंगे? चालीस। आठ पंच चालीस, एक सौ रुपए में पांच, और साधारण ब्याज हर साल कैसा होता है? बराबर। तो पांच पांच रुपए आठ साल मिलेंगे, कितने रुपए मिल जाएंगे? चालीस रुपए। ये कह रहा है हमें चालीस नहीं मिले, कितने मिले? तीन सौ बीस। देखो आठ गुना ही तो हुआ, चालीस अट्ठे तीन सौ बीस। तो ये जो मूलधन है ये भी क्या गुना हो जाएगा? आठ गुना। यानी जो मूलधन होगा वो कितने रुपए होगा? आठ सौ रुपए। क्वेश्चन है, एक वर्ष में पांच हजार रुपए बढ़कर सत्तावन सौ हो जाता है, तदनुसार पांच वर्षों बाद उसी साधारण ब्याज की दर से सात हजार रुपये कितना हो जाएगा, सात हजार रुपये कितना हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन समझो ये क्या कह रहा है। इसने कहा कि पांच हजार रुपये बढ़कर कितना हो गया, सत्तावन सौ, यानी ये प्रिंसिपल हुआ और ये क्या हुआ, अमाउंट। क्या वर्ष में, एक वर्ष में। ये एक वर्ष क्या हो गया, टी। और इन दोनों का जो अंतर हुआ कितना, सात सौ रुपए, ये क्या हो गया, आई। ठीक, अब देखिए पी ज्ञात है, टी ज्ञात है, आई ज्ञात है। पहले हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, आर की। अगर आर निकालें तो आई बराबर P R T upon hundred लगाएंगे। आई कितना है, सात सौ रुपए, पी कितना है, पांच हजार, आर निकालना है, टी एक बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, are बराबर सात सौ बट्टे पचास, ये आर यहाँ रहेगा, पचास नीचे पहुंच जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, कितना आ गया, चौदह पाँच, पाँच एकन पाँच, दो बचा और पाँच चौक बीस, यानी जो आर की वैल्यू आई वो कितनी आ गई, चौदह परसेंट। Are की वैल्यू चौदह परसेंट आ गई। अब देखो इसने कहा कि सात हजार रुपए कितना हो जाएगा, यानी P बराबर कितना है, सात हजार। ठीक, पांच वर्षों बाद, पांच वर्षों बाद मतलब T बराबर पांच, R बराबर अभी निकाला है चौदह परसेंट। हमें चाहिए क्या, अमाउंट, यही तो चाहिए अमाउंट। इसने पूछा है कितना हो जाएगा या कितना होगा, कितना होगा का मतलब क्या चाहिए, अमाउंट। अगर ये ब्याज की कहता तो सात हजार का ब्याज कितना होगा ये पूछता। तो देखो A बराबर P plus P R T upon hundred होता है, फॉर्मूला लिखाया था, A बराबर P plus P R T upon hundred. इसको अगर सॉल्व करें तो P की वैल्यू सात हजार प्लस सात हजार गुणा आर की वैल्यू चौदह गुणा टी की वैल्यू पांच बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सात हजार प्लस सत्तर गुणा चौदह गुणा पाँच कितना हो गया, सात हजार प्लस देखो सत्तर और ये भी सत्तर हो गया, सत्तर गुणा सत्तर उनचास सौ, चौदह पाँच सत्तर, सात सात उनचास, दो जीरो और सात हजार प्लस उनचास सौ, ग्यारह हजार नौ सौ।
ये हमारा क्या होगा, अमाउंट होगा। देखो दोबारा समझो, यहाँ पर P दिया है पांच हजार, T भी दिया है एक वर्ष, और कितना हो गया अमाउंट, यानी अमाउंट दिया है सत्तावन सौ। तो यहाँ से जब प्रिंसिपल दिया है, अमाउंट दिया है, तो आप आराम से क्या निकाल लोगे, आर निकाल लोगे। पहले ब्याज निकालोगे दोनों को घटा के, उसके बाद में आर निकल आएगा। जब आर निकल आएगा तो हम लगाएंगे आई बराबर P R T upon hundred. P R T upon hundred लगाएंगे तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, चौदह परसेंट, चौदह परसेंट। ठीक, यहां से देखो पांच हजार रुपए है, सत्तावन सौ हो गया, ये सब निकाल लिया। अब आगे ये सात हजार को पूछ रहा है, तो P बराबर सात हजार, T बराबर पांच वर्ष, R बराबर चौदह परसेंट और A निकालना है। तो A बराबर P plus P R T upon hundred. यहाँ से लगाओ P बराबर सात हजार, P सात हजार, R चौदह, T पांच बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सात हजार प्लस सत्तर ये वाला गुणा चौदह पाँच सत्तर, सत्तर गुणा सत्तर उनचास सौ, सात हजार और उनचास सौ ग्यारह हजार नौ सौ रुपये। देखिए ये हुआ। अगर हम इसे दूसरे तरीके से देखें, दूसरे तरीके से देखो सिंपल बनाने के लिए पांच हजार रुपए पर कितना ब्याज मिल रहा है, सात सौ रुपए, क्योंकि पांच हजार बढ़ के कितना हो गया सत्तावन सौ, यानी पांच हजार रुपये कितना मिला, सात सौ रुपए। अगर हम इसको सॉल्व करें तो देखो पचास गुणा सौ, ये लिखने की आपको जरूरत नहीं है, ये मैं लिख रहा हूं क्योंकि मुझे समझाना है। आप बस दिमाग से ही सोचो कि ये जीरो से जीरो काटो, पांच से ये चौदह, यानी सौ रुपए पर कितना रुपए मिलता है, चौदह रुपए ब्याज। नई चीज देखते हैं, एक साल में, एक साल की ही बात चल रही है ये, एक साल में सौ रुपए पर कितना मिलता है, चौदह। ये कह रहा है उसी ब्याज पर क्या वर्ष में, पांच वर्ष में। तो अगर मैं यहां पांच का गुणा कर दूं तो सौ रुपए पर पांच साल में कितना मिलेगा, सत्तर रुपए। लेकिन ये कह रहा है कि मुझे ना तो पांच हजार पे चाहिए और ना ही सौ पे चाहिए। क्यों, पांच हजार का खेल तो खत्म हो गया, अब खेल किसका बचा है, सात हजार का, कि मुझे अब कितने रुपए पे चाहिए, सात हजार रुपए पे। तो अगर मैं इसको सात हजार बनाऊं तो कितने का गुणा कर दूं, सत्तर का। सीधा दिख रहा है, देखो ये दो जीरो हैं जिससे खत्म हो जाएगा, सत्तर बचेगा, यानी सत्तर का गुणा करना पड़ा होगा। तो यहां पर भी कितने का गुणा हो जाएगा, सत्तर का, सत सात सात उनचास और एक ये जीरो एक ये, कितने जीरो हो गए, दो जीरो, यानी सात हजार रुपए पर मुझे कितना ब्याज मिल जाएगा, उनचास सौ रुपए ब्याज मिल जाएगा, है ना। तो टोटल रुपए कितना हो जाएगा, सात हजार प्लस उनचास सौ ये ब्याज का, यानी ग्यारह हजार नौ सौ रुपए ये हो जाएगा।
ठीक, ये देखो, ये तो एक तरीका है, ये थोड़ा सा लंबा है, अगर आप दिमाग से सोचोगे तो कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। समझो, देखो पांच हजार रुपए पर कितना मिला, सात सौ, पांच हजार रुपए सात सौ। हमने ये सॉल्व किया, पचास गुणा सौ यानी चौदह, सात सौ रुपए, तो ये जीरो से जीरो हटा दिया, पांच से ये चौदह बार, यानी सौ रुपए पर कितना मिल रहा है, चौदह रुपए एक साल में। हमें ये क्वेश्चन कह रहा है पांच वर्षों में, तो इस चौदह में क्या का गुणा कर दिया, पांच का, कितना हो गया सत्तर, यानी सौ रुपए पर जो ब्याज मिला वो कितने रुपए, सत्तर रुपए। लेकिन हमें चाहिए कितने पे, सात हजार रुपए, तो इसमें कितने का गुणा कर दिया, सत्तर का, तो सत्तर का गुणा यहां भी हो जाएगा, सत्तर गुणा सत्तर, सात सात उनचास और दो जीरो, उनचास सौ रुपए हो गया। तो टोटल कितना वापस होगा या फिर टोटल कितना धन होगा, तो सात हजार तो ये होगा ही, प्लस ये उनचास सौ रुपए ब्याज का और मिल जाएगा, तो सात हजार और उनचास सौ यानी ग्यारह हजार नौ सौ रुपए क्या होगा, ब्याज उसको देना पड़ेगा। ये आज हमने आपको साधारण ब्याज की स्टार्टिंग की। साधारण ब्याज सभी समझ गए होंगे कि साधारण ब्याज क्या होता है, प्रत्येक वर्ष मूलधन पर मिलता है, जो भी धन हमें मूलधन पर मिलेगा प्रत्येक साल में, प्रत्येक साल को मूलधन पर ही मिलेगा, है ना। साधारण बातों में आप सूद कहिए, जैसे हमारे यहाँ कहावत है, पता है आपको, सूद समेत, सूद समेत मतलब जो सूद होता है वही ब्याज होता है। वैसे सूद को शुरुआत से ही काफी गलत माना जा चुका है, लेकिन ये हमारा विषय ये नहीं है कि क्या है सूद क्या नहीं है, हमें बस ये देखना है कि हमें वो कैलकुलेट कैसे करनी है। ठीक है, तो परसेंटेज के बाद हमने ये साधारण ब्याज शुरू की है। साधारण ब्याज के बाद हम आपको कराएंगे चक्रवृद्धि ब्याज। अगर अभी अभी तो काफी क्वेश्चन है इसमें, ये तो बस शुरुआत है, बहुत अच्छे लेवल के जहां तक हम आ सकते हैं क्वेश्चन उस लेवल के बताएंगे। तो किसी को अगर कोई दिक्कत हो तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो, अगली वीडियो में आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी। ठीक है, और वीडियो देखते रहिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।